नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। बाजार पूरी तरीके से क्रैश हो गया आज, पूरी तरीके से ध्वस्त है, पूरी तरीके से बाजार में भारी गिरावट देखने को मिली है। निफ्टी ने दिन के दौरान 22,000 का लेवल भी तोड़ा, दिन के दौरान क्या एट द एंड ही तोड़ा, बट अभी जाते जाते आखिरी के 20-25 मिनट में बाजार में हल्की रिकवरी है। निफ्टी सवा सौ पॉइंट ऊपर है, लेकिन स्टॉक्स पर उसका कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। निफ्टी देखिए तो 21,905 का स्पॉट में लो लगाया है और बाईस हजार तैतीस पैंतीस पे ट्रेड कर रहा है, तो नीचे से 130 पॉइंट ऊपर हुआ है। बैंक निफ्टी में भी सैंतालीस हजार के ऊपर का भाव आ गया है, लेकिन मिड कैप स्मॉल कैप आज के कल्प्रेट थे, जहां पे मिड कैप इंडेक्स 4% और 1900 पॉइंट टूटा है और स्मॉल कैप इंडेक्स 5% साढ़े सात सौ पॉइंट्स टूटा है, तो बहुत भारी गिरावट थी। एडवांस और डिक्लाइनिंग शेयर्स के रेशो देखें तो बीते एक साल में इतनी खराब परफॉर्मेंस कभी नहीं थी बाजार की। 98 शेयर्स करंटली एनएसई पे पॉजिटिव हैं और 2192 शेयर्स नेगेटिव हैं। एक बढ़ने वाले शेयर के सामने ऑलमोस्ट 20 गिरने वाले स्टॉक्स हैं। बहुत बड़ी संख्या में आज स्टॉक्स टूटे हैं। सेक्टर स्पेसिफिक एफएमसीजी इंडेक्स ऐसी है जो हरे निशान में है और बैंकिंग है जो आधे परसेंट नीचे है, बाकी सबका तो बहुत बुरा हाल है, इतना बुरा आप सोच भी नहीं सकते। अब इन्वेस्टर्स ऐसे में यही पूछ रहे हैं कि भाई ये बाजार में अचानक गिरावट क्यों आई, तो ट्रस्ट मी आप जितनी वीडियोस देखोगे यूट्यूब पे, मैं आपको बताता हूं क्या मिलेगा। पहला मिलेगा सेबी स्ट्रेस टेस्ट करने जा रहा है, इसकी वजह से गिरावट आई। दूसरा, आपका इलेक्शन की डेट नजदीक आ रही है, इसकी वजह से गिरावट आई। तीसरा, मार्च का महीना है, फाइनेंशियल ईयर एंड हो रहा है, इसकी वजह से गिरावट आई। ये कुछ बड़े इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स हैं। और कोच और मतलब ये तीनों नहीं दे रहा कोई, तो कोई कोई तो ये भी कह सकता है आपसे कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स का जो डेटा एसबीआई ने पेश कर रहा है उसके चलते गिरावट आई है। लेकिन ट्रस्ट मी इन चारों फैक्टर्स में से कोई ऐसा फैक्टर नहीं है जिसकी वजह से गिरावट आई है। ये सारी तो एक चीजें हैं जो हो रही हैं, प्रोसेस है जो हो रहा है, जो नॉर्मल चल रहा है काम। बाजार गिर गया, हम इससे जोड़ रहे हैं। बाकी इन चारों चीजों, चीजों में अगर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस किसी को देनी है मार्केट के लिहाज से, तो वो आपका सेबी का एक्शन ही है, जो फिफ्टींथ मार्च को स्ट्रेस टेस्ट है। उसमें है क्या, सेबी क्या करेगा, ये सारी डिटेल मैं आप सभी के साथ इससे अगली वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन ट्रस्ट मी उसकी वजह से गिरावट नहीं है। गिरावट जिस रीजन से भी है, देखिए दो तीन दिन से धीरे धीरे टूट रहा था, ओवर तेजी बनी थी, वैल्यूएशन वाइज कंफर्ट नहीं था मिड कैप स्मॉल कैप में, कंटिन्यू कह रहे हैं, किसी को नहीं पता टॉप कहां बनता है, लेकिन जब बन जाता है तो दिखने लगता है। और आज उसने दम तोड़ दिया, आज पैनिक सेलिंग क्रिएट कर दी उसने। अब ऐसे में आम निवेशक ऑलरेडी अपनी portfolio में या तो वो घाटे में आ गया, अगर उसने एक, एक साल पहले भी पोजीशन बनाई थी तो उसका प्रॉफिट या तो ऑलमोस्ट पूरा साफ हो गया है या फिर थोड़ा बहुत रह गया है, और छह महीने वाला तो लाल निशान में निकल गया है, क्योंकि मिड कैप और स्मॉल कैप खुद थ्री मंथ्स लो पे ट्रेड कर रहे हैं। तो ये तो जब इंडेक्स ही लो पे आ गया, जब आपका बेंचमार्क ही, तो आपके स्टॉक्स का तो धज्जियां उड़ गई हैं, मेरे को पता है ना इस समय। लार्ज कैप एकमात्र ऐसा सेफ्टी है, क्योंकि निफ्टी ऊपर से देखो तो यार अभी भी 500 पॉइंट ही नीचे है, लेकिन निफ्टी में भी कुछ स्टॉक संभल पाए हैं, अदरवाइज यहां भी जो बहुत रफ्तार से भागे थे ना वो टूटे हैं। आप नोटिस कर लो, आप पीएसयूज को देखो, आपके लिए संभलने वालों में रिलायंस, एचडीएफसी, एचडीएफसी को देखो सब लोग बुरा सोला बोलते रहते हैं हमेशा, वो नहीं गिर रहा, उसने बाजार की गिरावट में पार्टिसिपेट नहीं किया अभी तक। आईसीआईसीआई देखो आप, वो हाई पे ही खड़ा है अभी भी। आईटीसी तो हरे निशान में खड़ा है। ब्रिटानिया, हिंदुस्तान यूनिलीवर देखो, ये, ये चले नहीं तो गिरे भी नहीं है, दैट्स इट, सिंपल. आगे मैं आप सभी के साथ बात करूं, यहां से क्या करना है, यहां से कुछ नहीं करना है, जितना करोगे उतना घाटा, जितना करोगे। आप कहोगे कि भाई बहुत सस्ते हो गए हैं स्टॉक्स, क्या ये लेने का मौका है? बिल्कुल है, लेकिन लेना नहीं है अभी। क्यों ले रहे हो? आपके लिए ऐसे जा रहा है रॉकेट उड़ता हुआ नीचे की तरफ, आप क्यों ले रहे हो? कितना गिरेगा किसी को नहीं पता है अभी, अभी चलने दो। ऐसा तो है नहीं कि गिरते ही अगले दिन गैप अप होगा हजार पॉइंट निफ्टी, आपके सामने स्क्रीन पे ऊपर जाएगा ना, पॉजिटिव चीजें आएंगी ना तब ले लेना। क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा नीचे से तीन परसेंट छूट जाएगा, इससे ज्यादा नहीं होगा। इस बीच में फायदा क्या क्या होगा? फायदा होगा यहां आप, आपकी सेहत पे, आप प्रेशर में नहीं रहोगे, आप मेंटली स्टेबल रहोगे, आपके पास पैसा पड़ा है। अदरवाइज ये बाजार मतलब इंसान को यहां से फाड़ के रख देगा, इतनी बुरी तरीके से इस समय मार्केट ट्रेड कर रहा है। कोई मामूली बात नहीं है कि एक लाख लगाया बीस हजार गया, ये छोटी बात नहीं होती है दोस्तों, बड़ा पैसा होता है, लोगों का बड़ा नुकसान हो रहा है। और ये एक लाख का तो एग्जाम्पल छोटा लग रहा है, सोचो जिसने दस लाख लगाया उसका एक लाख गया, सोच रहे हो आप, केवल आज नहीं गया कल फिर से चला गया। ये हो रही है इस समय सिचुएशन मार्केट में। तो कुछ ना करना फर्स्ट प्रायोरिटी है, सेकंड सब कुछ जानना आपकी सेकंड प्रायोरिटी है, सब कुछ पता होना चाहिए इस समय क्या चल रहा है। और थर्ड, अगर आप कुछ कर सकते हो तो अपनी portfolio को मैनेज करने की कोशिश करो, आपका पैसा कितना कितना कहां लगा है। मैं हर वीडियो में कहता था ना, risk management, money management, portfolio diversification, नहीं सुनी उस समय तो अब रोने के अलावा कोई बचा ही नहीं ना चारा। बट इतना जरूर है, मार्केट में ये जो गिरावट आई है ये डेफिनेटली आई इसीलिए क्योंकि एक कुछ ना कुछ गैप छूटा है निफ्टी, मिड कैप और स्मॉल कैप में, और वो फुलफिल हो रहा है, दैट्स इट. अभी थोड़ा समय और देना चाहिए, जो भी रीजन है, जो भी है, बाजार गिर रहा है तो रीजन होगा कुछ ना कुछ। अभी यहां पे थोड़े दिन तक हमें कुछ नहीं करना है, जिस दिन लगेगा सेटल हो रहा है दोबारा ले लेंगे।
बॉटम में नहीं ले पाएंगे बस, लेकिन ले लेंगे। तो ये मेरी तरफ से आपके लिए एक छोटी सी अपडेट थी। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank You So Much For Watching This Video. Have a great day guys.